खाते हैं या फिर जल्दी-जल्दी में खाना खाते हैं तो इससे गैस ज़्यादा बनने लगती है और ये गैस हमारे पेट में कई बार अटक जाती है, निकल नहीं पाती है और इसी वजह से इधर-उधर गोले की तरह घूमने लगती है, कभी यहाँ कभी यहाँ।
वेल, ये चीज़ किसी भी तरीके के ऑयली घर के अंदर पराठे जो बने हैं उससे भी हो सकती है। हर एक इंसान की अलग टेंडेंसी होती है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है फास्ट फूड से ही होगा, बट ठीक है, एक्सेप्टेबल मान सकते हैं।
और इसी की वजह से काफ़ी ज़्यादा डिस्कम्फर्ट भी महसूस होता है। तो आखिर इसका सॉल्यूशन क्या है?
हाँ, मगर ये एकमात्र कारण नहीं हो सकता, आपको कई सारे हो सकता है आपने जो खाना खाया उसमें बैक्टीरियल फीकल कंटेमिनेशन हो, ठीक है, जो हो सकता है आपको लिटरली इन्फ्लामेशन हो रहा है आपके गट, गट का, इंटेस्टाइन, छोटी आंत का, आपके स्टमक का, पेट के अंदर छाले हो सकते हैं, या हो सकता है कि पेट के अंदर गैस का प्रॉब्लम ही ना हो, आपको रिफ्लक्स डिजीज हो। तो ऐसे नहीं मानने जा सकता कि सारी दिक्कत जो है जड़ है जो किसी नुस्खे से ठीक हो जाएगी। और ठीक है, देख लेते हैं, नुस्खा देख लेते हैं पहले।
इसका बहुत ही सिंपल सा सॉल्यूशन है, आप नोट कर लीजिए। आपको एक नींबू लेना है, सेंधा नमक लेना है, हींग लेनी है और आपको हनी लेना है। आपको करना
सो नींबू, सेंधा नमक, हींग और हनी। सो बिल्कुल ठीक है, नींबू, इन सब चीज़ों से क्या होगा?
क्या है, बस आपको एक नींबू का रस निचोड़ना है, इसके अंदर आपको थोड़ा सा सेंधा नमक डालना है, एक चुटकी हींग डालनी है और एक टीस्पून इसमें आपको हनी मिलाना है और फिर इस मिक्सचर के अंदर आपको गुनगुने पानी डालना है और इसको मिला के पी लेना है। बस सिर्फ इतना
तो दोस्तों इस टाइप के प्रोसेस से हो सकता है कि आपके अगर स्टमक के अंदर किसी प्रकार की ब्लोटिंग जैसी चीज़ बोलते हैं या गैस प्रोड्यूस हो गई है, जैसे इनो लेने से आराम आता है वैसा कुछ आराम आ सके। लेकिन अगर आपको लिटरली कोई गैस्ट्रोएंट्राइटिस है, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज है, तो इन चीज़ों से प्रॉब्लम उल्टा बढ़ सकती है। सोच के देखिए, सोच के देखिए कि आपके पेट में बैक्टीरिया जो है उसने छील दिया है, छाले हो रखे हैं और उसके ऊपर आप नींबू डाल रहे हैं, उसके ऊपर नींबू वाला पानी डाल रहे हैं, चाहे उसमें थोड़ा शहद है, हींग है। हो सकता है कुछ लोगों को फायदा हो, हो सकता है कुछ लोगों को उल्टा ज़्यादा नुकसान हो जाए। सो कारण जाने बगैर इस तरह के काम करना थोड़ा रिस्की है। हाँ, अगर आपको पहले कभी इस तरीके की चीज़ से फायदा हो चुका है तो बिल्कुल आप इसे ले सकते हैं। दूसरा टेक्निक देख लेते हैं हम, ये जनाब की बहुत जोरदार टेक्निक।
बहुत गैस बनती है क्या आपको?
बहुत बहुत कितने, अच्छा सॉरी, कितने बजे?
कितने बजे बनती है? पूरा दिन रहती है?
ओके ओके,
नाभि ऊपर सरकी है काफी आपकी सेंटर से। ढीला छोड़ें, सेट कर देते हैं इसको।
अब देखिए, ये वाली बात हो रही है कि किसी को आ, उसके जो नेवल डिस्प्लेसमेंट धरण तो नहीं पड़ी है, वो वाली बात। अब ये एक, एक ऐसी चीज़ है जो एक्चुअली में अनप्रूवन है, किसी प्रकार का लॉजिक नहीं है, बिकॉज नेवल जो है, नेवल यानी कि आपकी धुन्नी जो है वो अंदर किसी आंतों से कहीं से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। जब कोई मोटा होके पतला होता है ना, अनंत, अनंत अंबानी के जैसा, तो उसका नेवल लिटरली ऐसे लटक जाता है नीचे, टुई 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 टुई, तो वो ऐसा बाहर लटका होता है। और जब उसका ऑपरेशन होता है, जिसको हम एब्डोमिनोप्लास्टी बोलते हैं, उसमें इतनी बड़ी चमड़ी और नेवल सब निकल जाता है, फिर अलग से दिखने के लिए नेवल बनाना पड़ता है, तो उसमें डिस्प्लेसमेंट का तो कोई लेना देना हुआ ही नहीं टेक्निकली नेवल डिस। हाँ, ये जरूर है कि पेट में इधर उधर दबा दुबू के प्रेशर से हो सकता है कि आप आंत के अंदर अगर कोई गैस फंसी है, आंत का मूवमेंट कहीं कम ज़्यादा है, तो उसको आप रिलीव कर दें कुछ मरोड़ मरोड़ डाल के, बट दैट डजेंट मीन कि पेट की हर प्रॉब्लम इस तरीके से ठीक हो सकती है या ऐसे ही कारण के वजह से हो रही है। पेट के अंदर याद रखिए जो सबसे बड़ा इशू है वो है इन्फ्लामेशन। अगर पेट में छाले हैं, स्टमक में, इंटेस्टाइन में, आंत में अल्सर्स हैं, तो इस तरह के मैन्यूवर करने से वो अल्सर्स इरिटेट होंगे और आपके लैट्रिन में ब्लीडिंग भी आ सकती है। तो सावधान रहें, समझें बीमारी को।
दोनों घुटना मोड़िए।
हाँ, तो ये धरन सेट कर रहे हैं, इनको करने देते हैं, हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
Touch your forehead to the knee. Lift your right leg up, bend your right knee, grab with your hand. Inhale, lift your head up, touch your forehead to the knee. Lift your right leg up, bend your right knee, grab with your hand. Inhale, lift your head up, touch your forehead to the knee.
तो ये वीडियो में जो दिखा रहे हैं, जो एनिमेशन, वो स्टमक, गैस्ट्रिक स्टमक के एग्जिट का है, मतलब वहाँ से स्टमक से अगर आपके जो भी आपने खाया है वो नीचे जा रहा है, तो ये कह रहे हैं कि इस तरह से प्रोसीजर करने से आपके स्टमक जो है वो नीचे जल्दी गैस्ट्रिक एम्प्टिंग कर देगा। बहरहाल हम ये चाहते नहीं हैं कि गैस्ट्रिक एम्प्टिंग जल्दी हो जाए, बिकॉज स्टमक के अंदर जो एसिड है उसका काम है फूड को चर्न करना। अब पहली बात तो ये ऐसा होता है क्या कि गैस्ट्रिक एम्प्टिंग जल्दी इस तरीके के प्रोसीजर से प्रूवन नहीं है, ना ही इसका कोई सबूत है इनके पास, बस उन्होंने एक वीडियो उठा के डाल दिया कि इससे हो जाएगा। बहरहाल ये जो गैस्ट्रिक फ्लूइड है या गैस्ट्रिक एसिड है, इसका काम है जो आपने अध चबाया खाना अंदर पेट में गया उसे अच्छे से चर्न करे, चबाए, वहाँ एसिड से गलाए, ताकि वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाके एब्जॉर्ब हो पाए। तो हम नहीं चाहते हैं कि वो जल्दी नीचे जाए। तो ये जो अगर जल्दी नीचे जाने वाला काम हो रहा है तो ना करें, जल्दी नीचे पहुंचाना है तो आप पानी घटक घटक पी जाएँगे तो जल्दी नीचे चला ही जाएगा। इसीलिए कहते हैं कि खाने के साथ ज़्यादा पानी नहीं पीना है। तो लॉजिक हमेशा यूज़ करना जरूरी है और इसको इंपॉर्टेंट है कि आप समझें। तो ये एक और महानुभाव देखें क्या क्या ओके ठीक है, ये कोई बहुत बुरा नहीं था और बहुत बढ़िया भी नहीं था, मतलब ठीक है। इन्होंने कहा कि आप सांस लेके आगे दबाएंगे तो पेट जो है वो दबेगा, और पेट आप दबाएंगे तो पेट के अंदर जो है अगेन वो भाई साहब बाहर से दबा रहे थे और ये भाई साहब अपने ही आप से दबा रहे हैं, क्रंच कर रहे हैं एक तरीके से इनहेल करके, ताकि कहीं ना कहीं से, कहीं ना कहीं से आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, यानी पेट की जो गैस है वो निकल जाए। Not receiving maintain smooth such as view open widgets, तो क्यों नहीं आ रहा है वीडियो भैया, एरर क्यों आ रहा है? Open widget error message poor, poor क्यों हो रहा है? व्यूअर कनेक्टिविटी आया, वापस आया, हम चाह रहे हैं कि वापस आ जाए। पुअर कनेक्टिविटी आ रही है, एनालिटिक्स पे जा रहे हैं, स्ट्रीम सेटिंग्स पे जा रहे हैं, स्ट्रीम सेटिंग्स पे connectivity, stream normal latency, low latency, अब तो नहीं कुछ कर सकते। आया वापस, प्लीज़ टेल मी। फ्रीज हो रहा है, कोई बात नहीं, बट ठीक है। सवाल जवाब भी करेंगे भैया, पर पहले हम ये तो कर लें जो करने आए हैं। और अगर किसी को सवाल पूछना है तो आप सुपर चैट कर सकते हैं, सुपर चैट वाली सवालों का जवाब दिया जाएगा, है कि नहीं भाई? अभी सवाल जवाब बाद में। तो ये चीज़ हो गई है, आगे देखते हैं दूसरा ऑप्शन।